इस बताई जहाँ, कुछ नहीं बोले हैं तब का बताई सोसल मीडिया पर इन दिनों एक बीडियो बाइरल हो रहा है, बीडियो में साब तोर पर देखा जा सकता है कि एक व्यक्ति के द्वारा एक यूबक के साथ मार पीट की जा रही है, अर्धनगन करके मार पीट की घटना को अंजाम दिया जा रहा था बीडियो दो साल पुराना बताया जा रहा है, बीडियो जब से सोसल मीडिया पर पड़ा है तब से सोसल मीडिया की सुर्खिया बन गया है बीडियो को लेकर लोगों के मन में कई तरह के सवाल है और इस बीडियो से जुड़े कई संबंधों को लोग जानना भी चाहते हैं इसी क्रम में हमारे साथ पीडित मौजूद है जिनके साथ मार पीड की घटना को अंजाम दिया जा रहा था वो पीडित हमारे साथ मौजूद है पहले तो आपको बीडियो के संबंध में बता दें बीडियो मध्य प्रदेश के रिवा जिले का है रिवा जिले के हनुवना तहसील अंतरगत पिपराही ग्राम पंचायत आता है पिपराही ग्राम पंचायत में महिला सर्पंच हैं और महिला सर्पंच के पती के द्वारा मार पीड की घटना को अंजाम दिया गया था दो साल पुराना बीडियो है बीडियो अभी हाल ही में वा लेकर तरह तरह से लोगों की प्रत्क्रियाएं आ रही हैं पहले मैं आपका नाम जानना चाहूंगा मेरा नाम जैप्रकास गुद्था है कहां के हैं अपना पूरा एड्रेस देजिए ग्राम पोश्ट प्राही जीला रीवा मंतिकदेश की दिवास है यह आपके साथ मार पीट की घटना को अंजाम कौन दे रहा है यह सरपंच का पती है जबाहर सिंग जो कि प्रताप गंज हार सिकंडरी में सिक्षा विभाग में बाबू के पत्पे हैं है ना यह आपके साथ मार पीट की घटना को अंजाम क्यों दिए यह हमारा गाड़ी का भाड़ा लग रहे थे त अपने आद्मियों से बिलवाए अपने घार और फिर बोले कि पैसा आओ के लिए जाओ तो उनके घर में चला गया साल चड़ा में तो फिर सर मुझे अंदर बांग अंदर कर लिए और बोले कि किसी से कुछ नहीं बोले हैं हाँ तो फिर होगे हमारा हाथ बांधे दो आदि वोहां पर जड़ाब की साद मारविट की घरतना को अंजाम दे रहे थे तब कितने लोग मौजूत है तीनों का नाम आपको पता है त mermaid कर नाम जवाहर सिंध ऑ और एकका नाम नाम राम जेसे है और एका नाम राज्शक ुमार पर बता है कब की है पूरी बात आपको याद है दस तारिक पच्वा महीना 2021 की बात है दस तारिक 2021 की यह बताईए जब 2021 में आपके साथ मार पीट किये तब आपको सिकाइद करना चाहिए जा रहे थे तो बोला कि एगर सिकाइद करेगा तो काटके डाल देंगे महिया के जंगल में अब इसके डर के में हम शिकाइद करने घय थे पर वह वहाँ चैसे से चाहिजण सटेथि उसको पहले मिल जाती है मुझ आप उन पर पिर चला जाता था तो यह वीडियो ओ कैसे हुआ जानकारी हैता है तो आपको यह पता कैसे चला कि आपका वीडियो बाइरल अब सोचल मीडिया पे हो गया है कब आपको बताएं अभी हाल में कितने दिन हो गया तो दस दिन हो गया तो अब को संपर किया गया तो आप तो अभी हाल ही में बता रहे थे कि आप पहले जब आपके सांव मार पीट हुई थी ताब ने गया तो वहां पर आप से सबूत म हना जा रहा था कि क्या सबूत है कि मार पीट हुई है जी है और इसके बाद जब आप फाई यार दर्ज करवाने गए तब सबूत नहीं मागे फिर सबूत वही वीडियो सबूत था तो क्या कितने आरोपी अभी तक पकड़ गया अभी दो फरार है आज आप लोग हनुमना तहसील में आए थे हनुमना तहसील में क्यापन के लिए प्रवाही हो आए दिन हमें हमारे घर परिवार को धमका रहा है कि जान से चार दिन शूटने पाए तो फिर बताते हैं तेरे को और यह दो बार तीन वार आ रहा हैं मारने के दमकी दे रहा है अच्छा यह धमकी कौन वह तो जेल में जा चुका है वह जो 302 का मुलजिन था क्या नाम है वह उसके द्वारा धमकी दे जा रहे हैं क्या बोला जा रहा है हां कि रुख चार दिन आने दे फिर बताते हैं चार दिन वाद तेरे को बताने का मतलब क्या है अभी भी यह है कि छूटके आएगा तो तेरे को जिंदा नहीं छोड़ेंगे अच्छा इसके तो यहां से आपको क्या लगता है मदद आपकी हो पाएगी पूरी या फिर अभी भी अधूरा है अभी तो कोई मदद हुई नहीं है अभी तक अब जो मदद करेगी सासन पर सासन करेगी तो क्या लगता है आपको मदद होगी आपकी क्योंकि पूर में आपने हनुमना थान अंतरगत कैलासपूर में सुकवरिया कांड देखा है जी जी कोई मदद नहीं हो रहा है तो अभी आप लोग वहां पर आपके परिवार में कितने सदसे हैं हम लोग हैं च्छाय भाई पर सभी लोग बाहर रहते हैं पिपराही में हम लोग चार लोग रहते हैं तो कहीं न कहीं प्रसासन को इस पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि आप अकेले वहां पर रहते हैं पिपराही आउट साइड है कुछ जंगल टाइप का वहां पर पूरा रहता है आए दिन कोई बड़ी घटना को अंजाम दे दिये तो अब क्या करेंगे हम लोग आप क्या कर सकते हैं दिये हैं यह जमानती पतार आमSH OF क्वेवार भाल तो जमीन में जेबरन कभजा सब्सक्राइब मैं ऑफी मन में डर बना हुआ है दास्त विज लोग दिन बर बने रखतें वहाँ अब क्या माग है आपके माग है कि हमारे जान की रख्षा किया प्रताम काम सब से इसके बाद मुल्जीम की जो मुल्जीम है उसको कड़ी से कड़ी सजा दिया जाए उसका जमानत बिलकुल नभ हो चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद सासन से मैं भी गुजारिस करूंगा कि पीडिर व्यक्ति को सुरक्षा देने का कारे किया जाए मध्य प्रदेश में जिस तरह से आए दिन वीडियो बाइरल हो रहे हैं कहीं न कहीं वो चिंता जनक है क्योंकि रीवा जिले के हनुमना तहसील अंतरगत की अगर बात की जाए तो पूर्व में कैलास पूर्मे सुकवरिया देवी हत्याकान का मामला तुल पकड़ चुका था लेकिन उस पर भी अभी अस्थानी लोगों का जो कहना है तो यही कहना है कि कोई कारेवाही नहीं हुई इसके बाद अगर मध्य प्रदेश के सीधी जिले की बात की जाए तो वहां से भी एक बीडियो बाइरल हुआ उस पर भी मध्यप्रदेश सरकार के द्वारा कारेवाही की गई लेकिन वो अभी मामला सांत नहीं हुआ था कि रीवा जिले के पिपराही से एक और वीडियो वायरल हो गया सभी की नजरें टिकी हुई हैं कि अब मध्यप्रदेश सरकार के द्वारा क्या कारेवाही की जाती है क्या सीधी के जैसे रीवा में भी कारेवाही की जाएगी या फिर यूही कुछ धारा लगा कर आरोपी को पहले सलाकूं के अंदर रखा जाएगा और फिर बाद में छोण दिया जाएगा इसी के साथ मैं विजयतिवारी बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत अबशना अब बताकि जाएगा एगा है जाएगा जाएगा बता है अब बताई को हुआ है अब बताई को हैं आपको इस पुछ रही बोले हैं तब कारता है कि अपने का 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 अपन कि अप्राइब कर दो जो प्रफप जो यो अप्रीज अव्रीज अप्रीज अगार कर दो अध्रीज है को अधू चुब कर दो कि अधान